केंदर सरकार जल्द ही नौकरी पेशा लोगों को खुश खबरी दे सकती है सरकार सोशल सिक्योरिटी और क्रेचुटी कोर्ट में बदलाव करने की तैयारी में है इस बदलाव के तहट अगर कोई करमचारी किसी भी कमपनी में एक साल काम करता है तो वो क्रेचुटी पाने का हक्तार होगा जबकि अभी क्रेचुटी पाने का हक उसी करमचारी को मिलता है जिसने लगातार पांच साल किसी एक कमपनी में काम किया हो केंदर सरकार इस बिल में संशोधन के लिए संसत के शीत कालिंट सत्र में पेश करने की योजना बना रही है इसे नौकरी पेशावर के लोगों के लिए बड़ी रहत माना जा रहा है अगर केंदर सरकार ये फैंसला लेती है और बिल पास हो जाता है तो नौकरी पेशार लोगों को बड़ी रहत मिल सकती है प्राइवेट नौकरी करने वाले लोगों को काफी सहूलियत होगी जो लोग 5 साल से पहले अपनी नौकरी बदल देते हैं नई नियम के बाद एक साल के बाद नौकरी बदलने पर उन्हें ग्रैचुटी की रकम मिलेगी आपको बता दें कि अभी ग्रैचुटी उन्हीं लोगों को मिलती है जो किसी कंपनी में लगातार 5 साल तक नौकरी करते हैं 5 साल से पहले नौकरी छोड़ने पर ग्रैचुटी नहीं मिलती है ऐसे मैं सरकार ग्रैचुटी के लिए तैप 5 साल की लिमिट को घटा कर एक साल कर सकती है इससे प्राइवेट नौकरी करने वाले उन लोगों को बड़ी सहूलियत होगी जो 5 साल से पहले नौकरी बदल देते हैं अगर बात करें क्रैचुटी की तो क्रैचुटी किसी कंपनी के लिए वफदारी के तौर पर देखी जाती है क्रैचुटी आपकी CTC का हिस्सा होती है इसकी ज़ादा से ज़ादा सी माँ 20 लाग होती है वैसे तो इसे हासिल करने में 5 साल एक कंपनी में काम करना होता है लेकिन कुछ खास पर इस्तितियों में जैसे करमचारी की मृत्यू या विकलांग होने की स्तिति में उसे क्रैचुटी 5 साल से पहले भी दी जा सकती है क्रैचुटी का पैसा उसके नौमीनी को दिया जाता है क्रैचुटी के रकम करमचारी की सेलरी और उसकी कंपनी में काम करने की समय पर बेज़ होती है क्रैचुटी की गिंती में बेसिक सेलरी, महंगाई भत्ता और कमिशन को मिलाया जाता है क्रेचिटी का पैसा करमचारी की आखरी सेलरी और उस कंपनी में काम किये गए कुल सालों पर निर्भर होता है जिस करमचारी को क्रेचिटी कानून के तहट कवर किया जाता है उसके 15 दिन के वेतन को जितने साल तक उसने आफिस में काम किया है उसे गोना किया जाता है इसके बाद इस रकम को 26 से भाग किया जाता है आकरी बेसिक सेलरी में महेंगाई भत्ता भी शामिल होता है 15 इंटू लास सेलरी इंटू कारकाल डिवाइड़ बाई 26 राश्ट्रे स्वयंफ सेवक संग के मजदूर संगठन भारतिय मजदूर संग के महासचीब विर्जेश पाध्या के मुताबिक ग्र्याचुटी के समय को 5 साल से कम करके 1 साल किया जाना चाहिए क्योंकि काई संगठनों में 80 प्रतिशत तक करमचारी ठेके पर काम कर रहे हैं अब संसत के शीत कालिन सत्र में इस पर मंजूरी मिलती है या नहीं ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा